हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। तो आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर थ्री के बारे में और उसमें सीखेंगे हम सबसे पहले कुछ नंबर्स के बारे में, जैसे कि even numbers और नंबर्स किसे कहते हैं, प्राइम नंबर और को prime numbers के बारे में, और उसके बाद हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आज हम सीखते हैं even numbers के बारे में। even numbers किसे कहते हैं। ये चैप्टर नंबर थ्री है। चैप्टर नंबर टू आपका मैंने कंप्लीट करा दिया है और जिस स्टूडेंट ने वो कंप्लीट नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले वो उसकी कॉपीज़ बना ले। ठीक है, चैप्टर नंबर दो तक हमने कर लिया था हॉलीडेज से पहले, और इसके बाद हम चैप्टर नंबर थ्री से स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है even numbers. Even numbers, even numbers किसे कहते हैं? ठीक है, देखिए जो भी आपके पास नंबर्स आएंगे even numbers में, आपको वही नंबर लेने हैं जो डिविजिबल होंगे बाय टू, यानी कि दो से डिविजिबल होने चाहिए वो नंबर। जो भी हम नंबर even नंबर मान के चलेंगे तो वो नंबर क्या है, दो से डिविजिबल होने चाहिए। और दो से डिविजिबल कौन से नंबर होते हैं, जिनके लास्ट में, ठीक है, लास्ट का जो डिजिट है वो क्या होना चाहिए, तो two, four, six, eight and zero. इन पांचों में से अगर कोई भी डिजिट है लास्ट में तो हम उसको बोल सकते हैं कि ये नंबर जो है वो टू से डिविजिबल है, या फिर उसको हम बोल सकते हैं कि ये नंबर जो है वो इवन नंबर है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे कि जिनके नंबर के लास्ट में two, four, six, eight, zero में से कोई भी आपके पास डिजिट आ जाएगा तो वो नंबर क्या है, दो से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद इसके कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं हम, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए sixty four, sixty and fifty four, seventy two and one zero four, two seventy four, कुछ भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। आप चेक कर सकते हैं इनके नंबर के लास्ट के जो डिजिट्स हैं वो इन्हीं पांच में से ही हैं, टू, फोर, सिक्स, एट, ज़ीरो में से। ठीक है, तो ये इनके एग्जाम्पल्स आ जाएंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं ओड नंबर्स के बारे में। ओड नंबर्स किसे कहते हैं? ओड नंबर्स होते हैं जो दो से डिविजिबल नहीं होंगे, not divisible by two, not divisible by two. ठीक है, अब दो से जो नंबर डिविजिबल नहीं होंगे उनके लास्ट में क्या होना चाहिए, इनसे अलग कोई भी नंबर होना चाहिए। ठीक है, तो इनसे अलग क्या नंबर आ सकता है हमारे पास, one, three, five, seven, nine. ठीक है, यही नंबर बचते हैं। देखो आप अगर इसमें से यहाँ पे one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, ठीक है, तो one, three, five, seven, nine, ये पांच नंबर बचते हैं। अगर किसी डिजिट के लास्ट में ये पांच नंबर आ जाते हैं या इनमें से कोई भी डिजिट आ जाता है तो वो नंबर ओड नंबर कहलाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए फोर्टी थ्री, ठीक है, तो ये ओड नंबर है क्योंकि इसके लास्ट में क्या है, थ्री है। ठीक है, और उसके बाद सिक्सटी वन, सिक्सटी वन में लास्ट में वन है तो आप इसको भी ओड नंबर्स मान सकते हैं, जैसे कि सेवेंटी नाइन, eighty one, eighty five, तो ये सारे के सारे नंबर क्या हैं, ओड नंबर्स हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हो गया ओड नंबर्स, even numbers. इसके बाद थर्ड हम बात कर लेते हैं। थर्ड हमारे पास है prime number. Prime number very very important, इसको आप याद रखेंगे। आप जैसे आगे हायर क्लासेस में जाएंगे तो वहाँ पे इसका यूज़ करना आपको पता लग जाएगा कैसे यूज़ करते हैं इसका। तो prime numbers क्या होते हैं? prime numbers आपके पास वो नंबर आएंगे जिनका factor other than factors only, factor only one होगा, यानी कि ऐसे नंबर जिनका सिर्फ फैक्टर वन ही होगा। और अगर हम आम भाषा में बात करें तो ऐसे नंबर जो सिर्फ अपने ही टेबल पे जाएं, ठीक है, divisible by only on table, यानी कि सिर्फ अपने ही टेबल पे वो डिवाइड हों, किसी दूसरे के टेबल पे नहीं डिवाइड हों, तो ऐसे नंबर को बोलते हैं prime numbers. जैसे कि सबसे पहला जो फर्स्ट prime नंबर हमारे पास होता है वो टू होता है। सब ये चीज़ आप याद रखेंगे हमेशा, जो prime numbers हैं वो टू से स्टार्ट होते हैं, यहाँ से वन से आपने स्टार्ट नहीं करना है। ये क्वेश्चन आप कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि फर्स्ट prime नंबर क्या है, तो आप स्टूडेंट्स वहाँ पे गलती कर देते हैं, वहाँ पे टू लिख के आ जाते हैं, सॉरी वन लिख के आ जाते हैं। तो आपने क्या करना है, इसको टू याद रखना है। जो स्टार्टिंग है prime numbers की वो कहाँ से होती है, टू से होती है। इसके बाद हम लिखते हैं थ्री, ठीक है। अब इसके बाद फोर तो आएगा नहीं, क्योंकि फोर इसलिए नहीं आएगा क्योंकि फोर जो है वो टू के टेबल पे आ जाएगा, इसलिए हम फाइव लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद सिक्स आएगा, सिक्स हम ऐसे नहीं लिख सकते क्योंकि टू के टेबल पे भी सिक्स आएगा और थ्री के टेबल पे भी सिक्स आएगा, तो हम उसके बाद लिखेंगे सेवन। फिर उसके बाद एट, एट हमारे पास टू के टेबल पे आ जाएगा, नाइन थ्री के टेबल पे आ जाएगा, टेन फाइव के टेबल पे आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास नंबर आता है इलेवन। तो इस तरह से आपने नंबर्स लिख रहे हैं, इनको बोलते हैं हम prime numbers, ठीक है। ये चीज़ें आप याद रखेंगे, डैश डैश डैश, ठीक है। तो prime numbers क्या होते हैं, जो सिर्फ अपने ही टेबल पे डिवाइड हों, ठीक है, यानी कि अपने ही टेबल पे पूरा पूरा कंप्लीटली कट जाएं, बाकी इसके अलावा किसी दूसरे टेबल पे वो डिवाइड नहीं होने चाहिए, ठीक है। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है फैक्टर ओनली वन, यानी कि इनका फैक्टर क्या होता है, सिर्फ वन होता है। क्लियर है? इसको उतार लीजिए आप, ठीक है, कॉपी में, और सभी स्टूडेंट्स ने कॉपी ज़रूर बनानी है, ठीक है। जैसे ही आपका चैप्टर फिनिश होगा तो मैं सभी स्टूडेंट्स की कॉपी ज़रूर चेक करूँगा। ये चैप्टर आपका, जैसे ही हमारे पास एक एक्सरसाइज आई तो ये इसका लेक्चर आज फर्स्ट है और कल इसका सेकंड लेक्चर होगा, तो ये दोनों एक्सरसाइज जो है वो कम्प्लीटली कंबाइन करके आपने मेरे को पीडीएफ बना के और वो सेंड करनी है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके बाद कुछ और नंबर्स के बारे में।
तो नेक्स्ट हमारे पास थर्ड नंबर है composite नंबर। composite नंबर किसे कहते हैं? Composite नंबर, composite नंबर, ठीक है। आपने हमेशा ध्यान रखना है जो composite नंबर होते हैं वो आपके पास ओड भी हो सकते हैं, इवन भी हो सकते हैं, ठीक है। दोनों नंबर हो सकते हैं, ओड भी हो सकते हैं, इवन भी हो सकते हैं। तो composite नंबर में आपने वो नंबर्स लिखने हैं जिनका फैक्टर क्या है, एक से ज़्यादा होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए तो यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं factor other than one, factor other than one, जिनका एक से ज़्यादा फैक्टर होता है, ठीक है। यानी कि वो एक के टेबल पे तो आएंगे आएंगे, एक के टेबल पे तो वैसे सारे के सारे नंबर आ जाते हैं, ठीक है। उसके अलावा भी कोई नंबर है, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हम लिखते हैं फोर, तो फोर को अगर आप ध्यान से देखें तो फोर जो है वो टू के टेबल पे भी आता है और फोर के टेबल पे भी आता है, ठीक है ना। तो फोर क्या हो जाएगा, composite नंबर, क्योंकि ये टू के टेबल पे भी आता है और फोर के टेबल पे भी आता है, ठीक है। टू टू ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर। तो इस तरीके से आप इस चीज़ को याद रखेंगे। और इसके अलावा और एग्जाम्पल भी आप ले सकते हैं, जैसे ट्वेल्व हो गया, ठीक है। ट्वेल्व भी composite नंबर है, क्यों? क्योंकि ये टू के टेबल पे भी चला जाता है, थ्री के टेबल पे भी चला जाता है, फोर पे भी चला जाता है, सिक्स पे भी चला जाता है, ठीक है, और ट्वेल्व पे भी चला जाता है। तो काफ़ी सारे इसके जो हैं फैक्टर्स हैं। तो फैक्टर्स अदर देन वन, एक से ज़्यादा अगर किसी भी नंबर के फैक्टर हैं तो उसको आप composite नंबर बोलेंगे। जैसे मैंने आपको ये बताया फोर के हमारे पास टू और फोर बनेंगे, तो ट्वेल्व के आपके पास बनेंगे टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एंड सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और लास्ट में एक ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके जो फैक्टर्स हैं वो काफ़ी सारे हैं, ठीक है, अदर देन वन फैक्टर, तो उसको बोलते हैं composite नंबर, ठीक है दोस्तों। इसको आपने याद रखना है स्टूडेंट्स को सभी ने। इसके बाद नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं twin prime के बारे में। twin prime किसे कहते हैं? twin prime में सबसे पहले हेडिंग बना लेते हैं, ये हमारा पांचवा नंबर है twin prime. Twin prime number कौन से होते हैं? Two consecutive odd prime number are called twin prime number, यानी कि two consecutive, two consecutive prime number, यानी कि दो prime numbers आपने कॉन्जिक्यूटिव लेने हैं, यानी कि क्रमानुसार लेने हैं। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है कि क्रमानुसार आप लेने हैं। जैसे कि ये मैं फर्स्ट prime नंबर लिखता हूँ यहाँ पे, ठीक है। सपोज करो मेरे पास फर्स्ट prime नंबर है टू, ठीक है, तो उसके बाद मेरे पास क्या prime नंबर आएगा, थ्री। ठीक है, तो ये एक twin prime number बन जाएगा। ट्विन का मतलब होता है कि जोड़ा। ठीक है, दो नंबर्स का, दो prime numbers का आपने पूरा को पूरा पेयर बना के लिखना है इस फॉर्म में। ठीक है, अगर मैं फर्स्ट नंबर लिख लेता हूँ फाइव, तो मेरे पास सेकंड नंबर आएगा सेवन। ठीक है, क्यों आएगा, क्योंकि फाइव के बाद मैं सिक्स नहीं ले सकता, क्योंकि सिक्स क्या है, prime नंबर नहीं है, और सेवन जो है वो prime नंबर है, तो इसलिए इन दोनों का पेयर बनेगा। इसके अलावा हम आगे चलें अगर तो सेवन इलेवन, उसके बाद ट्वेल्व और ये थर्टीन, तो इलेवन और थर्टीन का पेयर बनेगा। तो ये जो सारे नंबर हैं इनको बोलते हैं हम twin prime numbers. ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सिक्स, सिक्स में क्या है हमारे पास, prime triplet. Prime triplet, prime triplet में क्या है, अब आपके पास ट्रिपलेट से नाम से क्लियर हो रहा है कि आपके पास तीन नंबर आएंगे जो तीनों ही प्राइम होने चाहिए, तो उनके पेयर्स बनाते हैं सबसे पहले। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हमने ले लिया फर्स्ट नंबर थ्री, तो उसके बाद आएगा फाइव, फिर उसके बाद आएगा सेवन। तो ये है पूरे की पूरी जो क्या बन गया, ये प्राइम ट्रिपलेट बन गया। ऐसे आप कोई और नंबर भी ले सकते हैं, जैसे eleven, thirteen, fourteen, fifteen, seven, sixteen भी नहीं आएगा, सेवनटीन आएगा। ठीक है, तो इलेवन, थर्टीन, सेवनटीन भी हमारे पास क्या है, प्राइम ट्रिपलेट है। ट्रिपलेट का मतलब है कि आपने तीन पेयर बनाने हैं prime numbers के, और वो तीनों के तीनों क्या हैं, कॉन्सिक्यूटिव होने चाहिए। ठीक है, twin prime में आपको दो बनाने होते हैं और प्राइम ट्रिपलेट में आपको थ्री पेयर्स बनाने होते हैं, इस तरीके से। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास लास्ट जो रहता है वो रहता है को प्राइम नंबर। को प्राइम नंबर, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो coprime नंबर कौन से होते हैं, the number are known as coprime number if they have not a common factor other than one. यानी कि ऐसे नंबर जिनका कॉमन फैक्टर क्या है, सिर्फ एक ही है, तो उसे coprime नंबर बोलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए हम लिखते हैं फोर और फाइव, तो फोर और फाइव किसी भी टेबल पे नहीं आएंगे, ठीक है, सिर्फ अपने अपने टेबल पे आएंगे। अगर हम बात करें दोनों को, हमारे पास दोनों नंबर हमने ऐसे लेने हैं कि वो दोनों जो है वो किसी भी टेबल पे नहीं आने चाहिए, सिर्फ एक को छोड़ के। ठीक है, फोर को अगर बात करें तो टू पे जाता है हमारे पास, फाइव जो है वो टू पे नहीं जाएगा। ठीक है, और फाइव जो है सिर्फ फाइव पे जाएगा, तो फोर तो फाइव के टेबल पे नहीं आता है। तो इस तरह के नंबर्स आपने लेने हैं। सेकंड नंबर हम ले लेते हैं जैसे सेवन और नाइन। ठीक है, आप देखेंगे दोनों नंबर्स, ये सेवन के टेबल पे आते हैं, नाइन के टेबल पे आता है और थ्री के टेबल पे भी आता है, पर जो सेवन है वो ना तो थ्री पे आता है ना ही नाइन पे आता है। ठीक है, सिर्फ अपने ही टेबल पे आता है। तो इन नंबर्स को हम बोलते हैं coprime नंबर, जो सिर्फ एक ही टेबल पे आए, अपने अपने टेबल पे आए, या फिर दोनों का जो पेयर दे रखा है वो किसी भी टेबल पे ना आए अदर देन वन। ठीक है, फॉर एग्जांपल के लिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे हमने लिखा यहाँ पे फोर और सिक्स, ठीक है। अब देखो फोर और सिक्स मैंने लिखा तो ये को प्राइम नंबर है? बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे फोर भी टू के टेबल पे आता है और सिक्स भी टू के टेबल पे आता है, तो इसको हम लिख सकते हैं को प्राइम नंबर नहीं आएगा ये, ठीक है। तो ये चीज़ आपने नहीं लिखनी है इसमें को prime numbers में, ठीक है। ये चीज़ आपके क्लियर होगी होगी कि को prime numbers किसे कहते हैं। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं इसमें हम, जैसे इलेवन और फिफ्टीन, ठीक है। इलेवन भी अपने टेबल पे आएगा और फिफ्टीन जो है वो थ्री पे भी आएगा, फाइव पे भी आएगा और फिफ्टीन पे भी आएगा, पर दोनों नंबर किसी भी एक टेबल पे नहीं आते हैं, ठीक है। तो उनको बोलते हैं हम को prime numbers, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसको उतार लीजिए आप, उसके बाद हम क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन के। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ध्यान से समझिए क्वेश्चन। अब यहाँ से आपकी एक्सरसाइज स्टार्ट हो रही है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट का first part, one is a factor of every number. Question बोला गया है, आपने ट्रू और फॉल्स बताने हैं, और क्वेश्चन में आपको बोला गया है one is a factor of every number. बिल्कुल, एक जो है वो हर एक नंबर का फैक्टर होता है, ठीक है। यानी कि अगर हम किसी भी नंबर में से एक कॉमन लेना चाहें तो वो हम ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे one is a factor of every number, ठीक है। वन जो है सभी नंबर्स का फैक्टर होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास ट्रू, ठीक है students. Next second part, second part में बोला गया the sum of three odd number is even. The sum of three odd numbers, the sum of three odd numbers, odd numbers is even, ठीक है। अब अभी मैंने आपको बताया था कि इवन नंबर ओड नंबर क्या होते हैं, ठीक है। तो हमें क्या लेना है, तीन नंबर्स लेने हैं जो तीनों क्या होने चाहिए, ओड। कोई भी नंबर ले लो, जैसे मैंने लिया वन थ्री फाइव, तीन नंबर्स लेने हैं ना, सम ऑफ थ्री नंबर्स, ठीक है। अब इन तीनों का सम करो, one three plus five, five और थ्री एट और नाइन, क्या ये ओड है? बिल्कुल है। और इसमें क्या बोला गया है, इवन होना चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स, ठीक है। क्योंकि तीन prime numbers, sorry three odd numbers का जो सम है वो इवन नहीं हो सकता, वो हमेशा ओड ही आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इसके बाद हम थर्ड पे चल लेते हैं, part number three. Part number three में क्या है, all even number are composite number, यानी कि जो सारे के सारे even numbers हैं, all even numbers are composite number, ठीक है। अब even numbers की बात कर लेते हैं। even numbers आप सभी को पता ही है, जो लास्ट में टू फोर सिक्स एट आई या जीरो आई लास्ट में, ठीक है। तो इसने बोला है all even number are composite number, कि सारे के सारे even numbers क्या composite नंबर हो सकते हैं? नहीं, फॉल्स, ठीक है, इसका आंसर आएगा फॉल्स। सभी composite नंबर जो है वो even numbers नहीं हो सकते। Part number four, part number four में कहता है product of prime number prime can not be a prime. जो प्रोडक्ट है, product of prime number can not be prime, ठीक है। prime number आप सभी को पता ही है कि prime number कौन से होते हैं। तो इसने बोला है कि अगर हम दो नंबर प्राइम लें तो उनकी जो प्रोडक्ट है वो प्राइम नहीं हो सकती। बिल्कुल गलत है, प्राइम हो सकती है, ठीक है। कैसे? जैसे हमने एक क्वेश्चन लिया, हाँ, product of prime can not be a prime, तो इसका आंसर आएगा, sorry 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 very very sorry, product of prime number can not be a prime, हाँ प्राइम नहीं हो सकती, तो इसका आंसर ट्रू आएगा, ठीक है, इसका आंसर ट्रू आएगा, product of prime number can not be a prime, ठीक है। एक एग्जांपल ले लेते हैं इसका। जैसे हमने prime नंबर लिया एक थ्री, ठीक है, एक prime नंबर लिया मैंने फाइव, तो इन दोनों की जब मैंने प्रोडक्ट की तो मेरे पास आया फिफ्टीन, ठीक है। उसने बोला है can not be a prime, तो प्राइम तो नहीं हो सकती, तो ये प्राइम तो है ही नहीं, ठीक है ना, क्योंकि ये prime नंबर नहीं है, ये कौन सा नंबर है, ठीक है। तो ये composite नंबर आप बोल सकते हैं इसको, क्योंकि ये दोनों में दोनों नंबर पे डिवाइड हो जाएगा, थ्री पे भी हो जाएगा, फाइव पे भी हो जाएगा और फिफ्टीन पे भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो प्रोडक्ट जो है दो नंबर्स की, दो prime numbers की, वो कभी भी प्राइम नहीं हो सकती है, ठीक है, ये बात बिल्कुल सही है। फिफ्थ पार्ट क्या है, one is the smallest prime number, one is the smallest prime number, ठीक है। क्वेश्चन में बोला गया है कि जो एक है वो फर्स्ट prime नंबर होता है, सबसे छोटा prime नंबर होता है, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था कि जो सबसे छोटा prime नंबर क्या होता है, टू। तो आप हमेशा ध्यान रखेंगे। देखिए क्वेश्चन है, इसमें भी आ गया आपकी एक्सरसाइज में भी। Question number fifth, sixth, sixth में क्या है, the sum of two numbers is always a prime number. Sum of two numbers is always prime number, ठीक है। तो सम ले लेते हैं दो नंबर्स का, कोई भी दो नंबर ले लो, और वो क्या होना चाहिए, प्राइम होना चाहिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो है वो दो नंबर्स का सम जो है वो प्राइम ही हो। जैसे कि हमने ले लिए दो नंबर थ्री और फाइव ले लिए, ठीक है, दोनों का सम किया तो एट आया, तो एट क्या prime नंबर है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है ना। तो दो नंबर्स का सम जो है प्राइम नहीं हो सकता, तो ये भी क्या आएगा, false. Next question number seven, seven में क्या है, All prime number are odd, ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया है all prime number are odd, कि सारे के सारे prime number क्या होते हैं, ओड होते हैं। All prime number numbers are odd, सभी prime number ओड होते हैं? बिल्कुल भी नहीं। तो इसका आंसर आएगा फॉल्स। क्यों आएगा फॉल्स? क्योंकि टू भी क्या है, prime number है, और टू क्या है हमारे पास, इवन नंबर होता है। तो इसने बोला है सारे के सारे जो prime number हैं वो ओड होते हैं, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ओड नहीं होते हैं, इवन भी हो सकते हैं, जैसे कि टू। ठीक है, लास्ट पार्ट इसका part number eight, two is only even prime number, two is only even prime number. ठीक है, बिल्कुल सही है, हमारे पास सिर्फ एक ही prime number होता है इवन के फॉर्म में, और वो है सिर्फ टू। तो इसका आंसर आ जाएगा ट्रू। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप इसको उतार लीजिए अच्छे से, ठीक है, या इसका स्क्रीनशॉट लेके उसको उतारिए, कॉपी सभी स्टूडेंट्स ने बनानी है। चलिए इसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको पास बहुत ही आसान है, कुछ पार्ट्स मैं आपको कराऊंगा, कुछ पार्ट्स आपने खुद करके दिखाने हैं मेरे को, और फिर जो भी आपके डाउट्स होंगे उनको आप मेरे को पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए find whether the first, second question है हमारे पास ये, find whether the first number is a factor of second number और नॉट। इसने बोला है कि जो पहला नंबर है, दो नंबर यहाँ पे लिखे हुए हैं, तो हमने बताना है कि जो पहला नंबर है वो दूसरे वाले का फैक्टर तो नहीं है। ठीक है, अब फैक्टर का कैसे पता करेंगे कि दूसरे वाले का फैक्टर है या नहीं है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली डिवाइड करके देखेंगे, या फिर उसके टेबल में हम पूरा पूरा उसको कट करके देखेंगे। अगर वो नंबर पूरा पूरा कट हो जाता है, मतलब रिमाइंडर जीरो आ जाता है, तो अब आप लिखेंगे कि ये इस नंबर का फैक्टर है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हम ले लेते हैं फर्स्ट पार्ट इसका सिक्स एंड फोर्टी एट। ठीक है, क्या सिक्स के टेबल पे फोर्टी एट आता है? बिल्कुल आता है, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। ठीक है, तो इस टेबल पे पूरा पूरा कंप्लीटली कट जाएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं yes, yes six is a factor of forty eight. ठीक है, फोर्टी एट का फैक्टर है। इसी तरह हम नेक्स्ट बी पार्ट कर लेते हैं इसका। बी पार्ट में क्या है, thirteen is a factor of forty. क्या फोर्टी के टेबल पे थर्टीन आता है? चेक कर लेते हैं। फोर्टी आपने बीच में रखा, थर्टीन से डिवाइड किया, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, और नीचे आपके पास रिमाइंडर में बच गया वन। तो रिमाइंडर आपका ज़ीरो होना चाहिए, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। तो रिमाइंडर ज़ीरो नहीं है तो ये इसका फैक्टर नहीं है। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके बाद इसमें दो पार्ट्स रहते हैं, part number C and part number D, वो आप खुद ट्राई कीजिए। ठीक है, seven forty two and last fourteen and sixty, इन दोनों पार्ट्स को आपने खुद ट्राई करना है। चलिए अब मैं आपको नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन करा देता हूँ।
Question number third, question number third में क्या है हमारे पास, express each as a sum of three odd prime numbers. आपको थ्री ऑड prime numbers लिखने हैं। क्या लिखने हैं? थ्री ऑड prime number, ठीक है। prime numbers तो वैसे ऑड ही होते हैं, सिर्फ टू को छोड़ के, ठीक है। थ्री ऑड prime numbers लिख ले हैं जिनका sum, sum of three odd prime numbers, ठीक है। हमने, हमें एक नंबर गिवन है, जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट है ए थर्टी वन, थर्टी वन हमें कोई नंबर गिवन है, इसको हमें तीन पार्ट्स में स्प्लिट करना है, तीन पार्ट्स में इसको तोड़ के लिखना है, ठीक है। तो इसको कैसे तोड़ें कि जो नंबर है वो ओड होने चाहिए, तीनों के तीनों ऑड prime numbers होने चाहिए। तो कैसे तोड़ेंगे? सबसे पहले फर्स्ट ऑड prime नंबर क्या होता है हमारे पास, टू, और उसके बाद हमारे पास आता है थ्री, फाइव, सेवन, इलेवन और थर्टीन, सेवनटीन। यहीं तक ले लेते हैं क्योंकि नंबर हमारे पास बहुत छोटा है। अब आपने इनमें से कोई तीन नंबर उठाने हैं जिनका सम क्या हो, थर्टी वन, ठीक है। चलिए ट्राई कर लेते हैं और देखते हैं कहाँ से हमारे पास नंबर आ सकता है। और सेवन, इलेवन, थर्टी फोर ये आ जाएगा। तो ये तीन नंबर हम उठा लेते हैं, सेवन प्लस इलेवन प्लस थर्टीन। तो अगर इनमें इनको प्लस करें, सेवन, इलेवन, एट्टीन, एट्टीन और थर्टीन, थर्टी वन, तो हमारे पास नंबर थर्टी वन आ जाता है। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन करने हैं। अगर नंबर थोड़ा बड़ा लिखो तो उससे आगे के नंबर भी आप prime numbers लिख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके अलावा एक पार्ट हम और डिस्कस कर लेते हैं इसका। एक पार्ट आपने खुद घर से करना है, पार्ट नंबर बी, जिसमें आपके पास नंबर लिखा हुआ है थर्टी फाइव। अब आपको थर्टी फाइव बनाना है, तो थर्टी फाइव कैसे बनाएंगे आप? थर्टी फाइव तो बहुत आसान है। एक नंबर आप फाइव लेंगे, एक नंबर आप थर्टीन लेंगे और एक नंबर सेवनटीन लेंगे। थर्टीन और सेवनटीन आपके पास आ जाएंगे फाइव, थर्टीन, सेवनटीन। थर्टीन और सेवनटीन आपके पास होते हैं थर्टी और प्लस फाइव यानी कि थर्टी फाइव, ठीक है स्टूडेंट्स। ज़रूरी नहीं है कि जो नंबर है वो हमेशा इसी फॉर्म में बने, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि यही तीन नंबर बना के आपके पास नंबर थर्टी फाइव आ सकता है, कुछ और भी आ सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए, हाँ, आप ये तीन नंबर भी ले सकते हैं, जैसे सेवन, सेवन के बाद हमने लिया थर्टीन और थर्टीन के बाद हमने लिया सेवनटीन, हाँ नहीं नहीं, सेवन के बाद हमने लिया इलेवन और उसके बाद हमने लिया सेवन, इलेवन और सेवनटीन, ठीक है। तो ये नंबर भी आप लेके थर्टी फाइव ले सकते हैं। कैसे? जब इनको प्लस करेंगे सेवन और इलेवन एट्टीन प्लस सेवनटीन और एट्टीन सेवनटीन हमारे पास होते हैं थर्टी फाइव, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एक से ज़्यादा इसके इस तरह के पेयर्स बन सकते हैं, जैसे हमने ये बना के दिखाया अभी आपको, थर्टी फाइव के दो बन सकते हैं, ठीक है, एक ये हो सकता है और एक ये, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए इसके बाद हम लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं आज के लेक्चर का, क्वेश्चन नंबर फोर।
क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है हमारे पास? क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया write the greatest prime number less than और equal to the following numbers. यानी कि आपको क्या करना है, आपको कुछ नंबर्स गिवन है, write the greatest prime number, आपको इसका ग्रेटेस्ट prime नंबर लिखना है। prime numbers आप सभी को पता है, और ये जो prime नंबर आपने लिखना है लेस देन और equal to the following number, या तो वो इससे छोटा होना चाहिए या इसी के बराबर होना चाहिए। तो फर्स्ट नंबर हमारे पास गिवन है सिक्सटी सेवन, ठीक है। अब सिक्सटी सेवन नंबर को अगर हम ध्यान से देखें तो सिक्सटी सेवन नंबर तो आपस में खुद में ही एक prime नंबर है, क्योंकि सिक्सटी सेवन का क्या है, कोई फैक्टर नहीं है अदर देन वन। क्लियर है स्टूडेंट्स? सिक्सटी सेवन किसी भी टेबल पे नहीं जाएगा, इसलिए इसको prime नंबर बोलते हैं। तो इसका आंसर सिक्सटी सेवन ही आ जाएगा। क्लियर है? सेकंड में क्या है, इसने बोला है बी पार्ट में सेवेंटी एट। सेवेंटी एट का, अब सेवेंटी एट तो आपके पास इवन नंबर है, तो इसको सबसे पहले ओड बनाएं। इससे पहले हम ले लेते हैं सेवेंटी सेवन, ठीक है, लेस देन लिखना है ना, सेवेंटी सेवन। और सेवेंटी सेवन क्या होता है हमारे पास, इवन नंबर या ओड नंबर, ओड नंबर होता है। पर सेवेंटी सेवन के केस में भी क्या है हमारे पास, सेवन पे डिवाइड हो जाएगा, तो इसलिए हम इस नंबर को भी नहीं लेके चलेंगे। इसके बाद हमारे पास आता है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स भी नहीं आएगा क्योंकि इवन नंबर हो गया। उसके बाद आता है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव भी नहीं आएगा क्योंकि फाइव पे डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि हमें prime नंबर चाहिए जो किसी पे भी डिवाइड ना हो। उसके बाद सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर भी नहीं आएगा क्योंकि टू पे डिवाइड हो जाएगा। उसके बाद सेवेंटी थ्री, ये नंबर हमारे पास फाइनल आएगा क्योंकि सेवेंटी थ्री जो है वो किसी भी टेबल पे नहीं जाएगा अदर देन वन। तो इसका जो फाइनल आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा seventy three is smallest prime number below seventy eight. Seventy eight में सबसे जो नीचे आएगा वो नंबर हमारे पास सेवेंटी थ्री आएगा, जो पहले नंबर आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा आज का लेक्चर, फर्स्ट लेक्चर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप मुझे प्लीज़ बताइए एक बार कि आपको अगर वीडियोस में इस तरीके से समझ में आ रहा है तो उसके बाद मैं आपके लिए वीडियोस बना सकता हूँ। और अगर आपको लगता है कि आपको सिर्फ वही चाहिए जैसे हम पहले आपको कॉपीज़ भेजते थे और क्वेश्चन सॉल्व करके कॉपीज़ पे, तो आप वो भी ले सकते हैं। ठीक है, तो मेरे को एक बार सभी स्टूडेंट्स ये ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो लेक्चर से ज़्यादा समझ में आ रहा है या फिर आपको दूसरे तरीके से जल्दी समझ में आ जाएगा जैसे हम कॉपीज़ बना के आपको सेंड करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका जवाब मेरे को प्लीज़ आप देना, ग्रुप में मैसेज करना जैसा भी आपको लगे। और सभी स्टूडेंट्स ने क्या है इनकी कॉपीज़ बनानी है। ये चार क्वेश्चन मैंने आपको आज कराए हैं, फोर क्वेश्चंस। इसके बाद के जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हम कल डिस्कस करेंगे। ठीक है students, okay bye, take care, all the very best.